प्रॉसेस तो अपने समझा कैसे आपको साइट पर जाना income tax india e-filing.gov. ये वो वेबसाइट है जहाँ पर आपको अपना टैक्स फाइल करना है इस बार और बार यही रहता है तो आपको ये आईडी आपको पता होना चाहिए रेजिस्टेशन का प्रोसेस भी काफी आसान है आपको रेजिस्टर करने के लिए न्यू यूजर अगर आप पहली बार कर रहे है और आपको वो क्लिक करना होगा आपको मुबाइल पर एक वन टाइम पासवर्ड मिलेगा और उसके साहता से आप लॉग इन कर पाएंगे जो आपका पैन नंबर है वही आपका यूजर आईडिय है आप क्रेट कर सकते हैं एक अपना पूरा पासवर्ड और उसके बाद आपको कुछ और डीटेल्स फिल करनी है जैसे डेट ओव वर्थ और जो काप्चा कोड उसमें गिवन होता है उसके बाद आप लॉग इन कर पाएंगे लेकिन एक बाद आप में लॉग इन कर लिया और आप उस पेज पर पहुँच गए तो सरा एक्सपर्ट से समझ लेते हैं कि कौन-कौन से जानकारिया आपको देनी होंगी बलवन जी जैसे कि हम जानते हैं सालरीड है या फिर कोई भी और इन्वेस्मेंट के जरीए कोई अगर हमें इनकम हो रही है वो सब शो करनी होती है लेकिन इस बार एक और कॉलम इंट्रोड्यूस हुआ है आई टीर वन में खास दोर पे जो डी मॉनेटाइजेशन के टाइम पे कैश जमा हुआ है उसकी जानकारी देनी है तो अगर आप बता सकें और कौन से सोर्सेस हैं जिसको हमें मेंशन करना होता है इस फॉर्म के अंदर देखिए पलवी पहले तो मैं जवाब दूँगा आपकी जो क्वेरी है कि आपको हरे एक फॉर्म में इंक्लूडिंग जो आई टेर वन है उसमें भी आपको जो डी मोनेटाइजेशन के पीरियड का जो आठ नवेंबर से लेकर 30 दिसंबर तक के पीरियड के बीच में आपने जो भी पैसा अपने बैंक एकाउंट में जमा किया है अगर मतलब वो राजशी अगर दो लाग से ज्यादा है तो आपको उस कॉलम में मतलब अलग अलग बैंक एकाउंट की डीटेल बैंक वाइज डीटेल में डालना है और वो जरूरी नहीं कि आपका पैसा है वो सिर्फ सेविंग बैंक एकाउंट में जमा हुआ हो अगर अप इसा नहीं कि आपने जो पुराने नोट है जो नोट बेन होगे पांसो और हजार रुपे के और वो डेपॉजिट की है तो ही आपको ये कॉलम में डीटेल डालनी ऐसा नहीं है अगर आपने आपके जो दो हजार वाले या पांसो के जो नए नोट है और उसका भी अगर हैं मतलब वो एवन आपकी ग्जंट इनकम में बने उसमें आपको बतानी तो बोब चरकर के एदर इंकम आपकी होती रहे मतलब कई बार जो income exempt नहीं होते हैं और लोग समझ लेते हैं कि यह income exempt जैसे आपको saving bank account पर interest मिलता है तो saving bank account पर मिलने वाला interest वो आपके हाथ में exempt नहीं है section 80 TTA के इसाब से आपको कोई भी प्रकार के saving bank account पर जो interest आता है उसके उपर जो chapter 6 है जिसमें section 80 C, 80 D विगे रहे है उसी में ये section 80 TTA भी आता है तो 10,000 रुपे तक के saving bank के interest की आपको छूट deduction मिल जाता है परन्तु अगर आपकी 3,000 रुपे की भी एगर saving bank का interest आया है तो आपको income from other sources का interest का जो column है वहां आपको दिखाना है और फिर जो deduction का column है उसमें दिखाना है परन्तु अगर 10,000 से जादा है सब 15,000 है तो effectively आपको 5,000 रुपे पर टेक्स लग बरना पड़ेगा परन्तु चुकि क्या saving bank account पर TDS का provision नहीं है resident के लिए तो लोगों का यह presumption रहता है कि saving bank account का interest तो देखाने का जरूरत है नहीं है वो तो exempt income है तो मैं यह बताना चाहूँगा उससे तरह से एपड़ी इंट्रेस्ट पर भी लोग समझते हैं मेरा TDS कट गया है तो TDS कट इतना TDS कटना और आपकी tax liability का निर्वाद दोनों अलग लग चीज़ है आपका slab rate ज्यादा हो सकता है TDS आपका 10% पर ही कटेगा तो आपको आपकी income पे income में add करना पड़ेगा और TDS का जो 10% के लगे रहे हैं और अगर mutual fund में आप investment विगेरे करते हैं तो mutual fund के जो investment जो detail statement उसमें आप देख लिए किया है और उसमें जो वह income आती है और जो income आपके bank account में reflect होती है जैसे mutual fund में अगर switch किया है तो आपके bank account में reflect नहीं होगी तो आपको पता लगाना पड़ेगा तो मेरे हिस जाप से आपको कोई भी प्रकार की income भले वो एक्जम तो आपके ITR के जो relevant schedule है उसमें डिस्क्रोल तो करना ही पड़ेगी तो आप जितने भी आपके sources besides salary वो भी heads आप ध्यान से पड़े और हारी details आपको अपने form में फिल करनी है लेकिन एक गलती जो कई लोगों से होती है ब करना ही उन्होंने उसे self verification किया था तो यह बताए कि verification कैसे कर सकते हैं यानि कि electronic verification होना चाहिए या फिर जो पुराना तरीका है हमेशा से कि आप उसको भरने के बाद आप उसका print-out निकालिये और फिर बैंगलर office बेजिए तो यह verification के बारे में बहुत सारी confusion है थोड़ा सा clear कर business है और जिनके business की tax audit होती है तो उनके लिए जो अपना जो income tax का रेटन है वो digital signature से ही verify करना जरूरी है इसके अलावा जो भी रेटन आप online file करते हैं उसमें भले ही आपके लिए digital signature attach करना mandatory नहीं है पर अगर आपके पास digital signature है तो आप digital signature use कर सकते हैं इसके अपना आपका जो आ GDP आ जाएगा वो आप डाल के कर सकते हैं इसके लाव आप ATM से भी करने की सोलियत है आप आपका इंटरनेट बैंकिंग लोग इन करके भी आप आपका जो रेटन विगेरे फाइल किया है वो आप बाद में भी वैलिडेट कर सकते हैं परन्तों अगर आपको इन जो process मैंने बत जाता है उसका print out निकाल लीजिए और sign करने के बाद CPC का जो बेंगलोर का address है और वो address भी आपका उस form के ITR 5 के उपर रहता है आप वहां पर 120 दिन के भितर भितर आप भे सकते हैं यानि अगर digital signature नहीं है तो आपको ITR 5 को sign करके CPC यानि के Central Processing Center जो के बैंगलोरू में है और form के अंदर उसका address हो का वहां पर फेशना होगा ताकि verification process पूरा complete हो सके और याद रहे कि 120 दिन का एक slot है आपने जिस दिन फाइल किया उसके 120 दिनों के अंदर आपको ये पहुचाना होगा लेकिन फिर भी कई बार गलतिया हो जाती हैं कुछ न कुछ हम मिस कर जाते हैं हानक कि एक गलती उनमें से यही थी कि आपने verify ने किया उसके अलावा कौन सी और गलतियां हैं जो की नहीं करनी है जिन से दिक्कत हो सकती है और आपका पूरी जो महनत है फॉर्म भरने की वो बेकार जाएगी तो एक बार वो भी बता दीजे कि कि इनके चीजों को अवाइट करन है उनकी आप राय लीजिए उनका एकस्पी फाइदा मिलेगा आपका टेक्स फाइलिंग के अलावा भी आपको आपके इन्वेस्मेंट विगेरे में वह आपको एडवाइज दे सकते हैं प्रंतु अगर आप खुद ही कर रहे हैं तो मेरा सुझाव है कि आप पैन नंबर व यूज कर रहे हैं या नहीं ठीक है तो यह सब चीजें जो आपको ध्यान में रखनी है क्विकली बता दें क्या क्या वो चीजें जो भी आपने डीटेल्स भरिये उनमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए अदवाइस आपका जो प्रूरा प्रॉसस है वो दुबारा से आपको क क्लीम करने यानि कोई भी इन्वेस्मेंस आपने के हुएं वो ज़रूर आप शामिल करने उसे अंप्रूड करना ना भूलें कई बार होता है कि समय पर आपने वेरिफाय नहीं कि आई टीर फाइक तो भी गलती हो सकते और कई बार पिंट आउट निकाला लेकिन साइन करना भूल गई इस तरह की गलतियों को अवाइड कीजिए ताकि आपको आने वाले सब में कोई दिक्कत ना आए शुक्रा बल्वंची आपका समय निकाला आपने और आई टीर के बारे में बताए तो आज की इस खास पेशकश में इतने ही दीजे जास मनश्कार आप